हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ पार्टी के लिए बहुत ही इजी रेसिपी जिसे आप मिनटों में बना सकते हैं। अगर आपके घर में कोई भी छोटी मोटी पार्टी है या अचानक से आपके घर में मेहमान आ जाए और आपको समझ में ना आए क्या बनाएँ, तो ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, आपको ये बहुत पसंद आएगा। जिसे भी खिलाएँगे ना वो आपकी तारीफ़ ही करेगा। तो चलिए फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमें चाहिए स्वीट कॉर्न, ये उबले हुए हैं तो आप चाहें तो कुकर में एक सीटी लगा लीजिए या नॉर्मली किसी भी पतीले में आप इसे उबाल सकते हैं। तो ये एक कप स्वीट कॉर्न है, इसको उबालने के बाद इसका सारा पानी निकाल लीजिए और इसे अच्छे से ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद हम इसे जार में डालेंगे और इसको पीसेंगे। तो एकदम फाइन पेस्ट हमें इसका नहीं बनाना है, बस मिक्सी को चलाना है, बंद करना है, चलाना है, बंद करना है, बस दो बार ऐसे करना है और ये स्वीट कॉर्न आपको कुछ इस तरीके के दिखेंगे। एकदम पेस्ट फाइन नहीं बनाना है, हल्का सा इसको दरदरा रखना है। तो इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़े से टमाटर। तो मैंने यहाँ पे जो टमाटर के बीज हैं उनको निकाल लिए हैं और टमाटरों को बिल्कुल बारीक काट लिया है। ये डाल देंगे हम इसमें आधा कप। साथ ही में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस, साथ ही में एक चम्मच हम इसमें डालेंगे मेयोनीज़ और एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे टमाटो केचप। बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं या पनीर को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। बाकी अगर कुछ भी ना हो तो ये दो चीज़ें हों और फिर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यम्मी बनती है। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटी चम्मच ऑर्गेनो और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे चिली फ्लेक्स और बहुत ही थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे, एक चौथाई से भी कम। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद आप इसे एक बार टेस्ट कर लें। अगर आपको नमक इसमें कम लगता है तो और ऐड कर सकते हैं या पिज़्ज़ा सॉस या मेयोनीज़ अगर आपको और इसमें डालनी है तो और भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़ा चम्मच मोज़रेला चीज़। आप मोज़रेला चीज़ की जगह पे इसमें प्रोसेस चीज़ भी डाल सकते हैं। बस मिक्स करके इसको साइड में रख देंगे और अब हमें यहाँ पे चाहिए ब्रेड। तो मैंने यहाँ पे वाइट ब्रेड ली है, आप इसकी जगह पे ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। तो पहले ब्रेड को ना हम इस तरीके से बेल लेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करना, बस हल्का सा ही इसको बेलना है। तो अभी मैंने यहाँ पे ये दो ब्रेड ली हैं, इसको इस तरीके से बेलेंगे और अब इसे काटेंगे। तो काटने के लिए आप कटोरी वगैरह कुछ भी ले सकते हैं, मेरे पास ये कटर है। तो पहले चेक कर लेते हैं, एक ब्रेड में अगर दो पीस कट हो जाए तो ठीक है, नहीं तो एक ही कट करेंगे। तो मैंने ये एक साइड से काटी है और एक और काट के देखते हैं, क्योंकि ये छोटी वाली ब्रेड है, अगर बड़ी ब्रेड होगी तो आप उसमें दो पीस इसमें कट कर सकते हैं। तो इस तरीके से पहले ब्रेड को काट लेंगे और ये जो एक्स्ट्रा ब्रेड बची है ना, इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है, इससे आप ब्रेड क्रम्ब बना के रेडी कर सकते हैं। तो देखिए पहले सारी ब्रेड को काट के रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे हमें चाहिए appe pan और इस पे हम बहुत ही थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल, बटर या देसी घी आप कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन बहुत ही हल्का सा लगाना है जिससे कि ब्रेड इस पे चिपके ना।
तो पहले हल्का हल्का इस पर ऑयल लगा लेंगे और जो हमने ब्रेड काट के रखी है ना, उसको हम इसमें सेट करेंगे इस तरीके से। अच्छे से दबा के इसे कप की शेप हम दे देंगे। इस रेसिपी का जो नाम है वो है Bread Pizza Cup और ये बहुत ही यम्मी लगते हैं, बच्चे क्या बड़े क्या सभी को ही बहुत पसंद आएगा। बनाना बहुत ही ईजी है, पार्टी के लिए ये बेस्ट रेसिपी है। अब देखिए ब्रेड को इसमें अच्छे से सेट करने के बाद अब इसके ऊपर हम लगाएंगे थोड़ा थोड़ा पिज़्ज़ा सॉस या टमाटो केचप, आप कुछ भी लगा सकते हैं। मैंने दोनों को मिक्स करके इसमें हल्का हल्का सा लगा दिया है। या आप इसके ऊपर ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। इस तरीके से सॉस लगाने के बाद जो हमने स्टफिंग रेडी करी है वो हम इसके बीच में रखेंगे। तो हाथों से एक छोटा-छोटा चम्मच हम इसके बीच में इस तरीके से हल्के हाथों से इसको दबा देंगे, ज़्यादा कस के नहीं दबाएंगे, बस हल्के हाथों से इसको दबाएंगे। तो ये देखिए स्टफिंग को इसके ऊपर अच्छे से सेट करने के बाद अब इसके ऊपर हम डालेंगे मोज़रेला चीज़। तो चीज़ भी इस तरीके से बिल्कुल बीच में ही आपको रखनी है, फैला के नहीं डालनी है, क्योंकि जब ये चीज़ मेल्ट होगी तो ऑटोमेटिक ये चारों साइड फैल जाएगी, इसलिए बीच में आपको चीज़ को ऐसे इसके ऊपर रख देना है। तो चीज़ को आपको अच्छे से इसके ऊपर डालना है और फिर हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑर्गेनो चिली फ्लेक्स हल्का सा डाल देंगे। आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं, बेक करने के बाद, या पहले भी डाल सकते हैं, जैसा भी आपका मन है। मैं यहाँ पे पहले ही इसमें थोड़ा सा ऑर्गेनो और चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। तो ये रेडी है। अब चलते हैं गैस की साइड। अब गैस पे हम गैस की फ्लेम ना बिल्कुल लो रखेंगे। यहाँ पे इस बात का आपको ध्यान रखना है, गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। उसके ऊपर ये appe pan रखना है, ढक देना है और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये ऊपर की जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती और नीचे की जो ब्रेड है वो अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाती। बस यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है और बस दो से तीन मिनट ही लगेंगे और दो से तीन मिनट के बाद ही आप देखेंगे यहाँ पे ये ब्रेड नीचे से अच्छे से क्रिस्पी हो गई है और चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो है ना मज़ेदार रेसिपी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर ना करते हुए जल्दी से Rita's Tadka के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।